So hello guys I am back to another PUBG Mobile related video and guys मैं वापस आ चुका हूँ मेरे एक इंट्रेस्टिंग और नई से भी brand new video में तो इस video मैंने आपको बता हैं कि अगर आप thumb control अभी तक यूज़ कर रहे हो और बहुत सारे तो करते ही और उसी से pro है बट मैं वो नहीं किया रहा हूँ मैं बस इतना सा बता रहा हूँ कि अगर आप thumb से four finger पे shift होना चाते हो तो मैं पास कुछ basic सी tips है जिसको follow करके आप आराम से easily thumb से four finger claw control पे direct shift कर सकते हो तो सबसे पहले आप जो यानि आपका thumb का layout है माल लीजिए तो आपका जो सबसे पहला काम है जो scope button है उसको आपके right में उपर और उसको full size कर देना उसकी guys और यह जो बाकी सारी चीजे इनकी opacity आप बिलकुल zero कर दो आपको अभी जब तक यानि आपकी इस चीज की practice नहीं हो जाती तब तक आपको इन चीजों को हाथ भी नहीं लगाना है पहले सबसे पहले आपको scope open और fire अगर आप speed में दबा सको उसकी practice करनी है इससे आपका बहुत ज़्यादा फायदा होगा आप four finger करने यानि shift होने में आपको ज़्यादा दिक्कत नहीं आएगी सबसे पहले आपको काम यही करना है आपकी जो finger से उनसे यह दोनों चीजे पहले इनकी practice करनी बहुत जोड़दार तरीके से फिर second step हमारी आएगी कि यह सब तो है सरी अब इसके बाद जो आपका crouch है इसको आपको right side के four finger पे लेके आना है यानि right side में उपर लेके आना है और खाली इसकी opacity आपको full करनी है और चो पाकी अभी आपने जिसकी opacity डाउन कर रहे है उनको down ही रहने देना है बाकी इनकी इस चो crouch और scope open और fire button है इसकी opacity आपको full रख देना है फिर हमारी चो fourth stage आएगी यानि third आएगी साय तो उसमें आपको pick को pick की opacity पूरी कर देनी है pick को आप आपको सिर्फ यही तीन चीज़े लेनी है fire इसको open crouch और फिर fourth चीज़े लेनी है आपको pick अब आपको pick ले लेना है अब यानि जब लाश्ट अब आपको prone prone और jump button की opacity full कर देनी है अब आपको jump और prone button यूज में लेना है अभी भी आपको जो आपके थम पे fire button है उसको यूज इसमें नहीं लेना है बहुत सारों के नहीं है उनकी लिए उनकी बात नहीं कर रहा हूं है जिनके थम पे fire button है उसको भी यूज नहीं करना है और अब एड़ एड़ एंड इन सब की practice हो जाने के बाद आपको यह करना है fire button को enable करना सबसे पहले काम था हमारा scope open और fire button को दबा करना है अगर आपको अच्छे से four finger master करना है तो फिर आपकी जो third stage जाएगी उसमें आपको pick करने यह नहीं नॉर्मल पिक करने अभी crouch नहीं करना है नॉर्मल पिक करकर करके आपको practice करनी है फिर आपको crouch and pick करना करना है speed में जैसे जैसे आप करते जाओगे जैसे आपकी speed बढ़ती जाएगी तो इसकी भी आप practice करोगे तो यह हो पाएगा डायरेक टीडियम भी खेल सकते हो आप उसका उससे भी प्रहिता हो सकता है तो यह basic सिर्फ तीन इस्टेप आपको follow करनी है scope open fire करना है फिर crouch and fire crouch and scope open and fire करना है फिर scope open crouch and pick फिर fire यह आप की बस normal से step से यह कर लेना है इसकी practice कर लेनी है आपको बहुत अच्छे तरीके से कर लेना training mode में और टीडियम में तो आपका aim भी सही सही हो जाएगा यह करते वक्त आप aim assist disable रखो यानि टीडियम खेलते हो डिसेबल रखो उसको enable मत करो जब आप कोई classic match खेलो उसमें आप enable कर सकते हो बट सुरुआत में अगर आप practice कर रहे हो तो उसमें आप disable ही रखो जिससे आपका aim बहुत अच्छा हो जाएगा गैस और आपको कोई दिक्कत ने आएगी for finger shift होने में तो guys I hope आपको यह वीडियो पसंदा होगी और अगर पसंदा हो तो वीडियो को like जरू कर देना एंड अगर आप मेरे चैनल पर अभी अभी आयो just आयो brand new आयो तो बिल्कुल चैनल को subscribe कर लो और bell icon प्रेस कर लो ताकि आप मेरे वीडियो की notification कभी मिस्स ना करपो मैं मिलूँ आपसे नई वीडियो में कल तब तक के लिए टाटा बेवा सी यू